गाइस, क्या आपको पता है कि आखिर पाँच रुपये के सिक्के को बंद क्यों किया गया था? तो गाइस चलिए मैं आपको बताता हूं कि आखिर पाँच रुपये के सिक्के को बंद क्यों किया गया था। दोस्तों, वर्ष 1980 से 2000 के बीच बांग्लादेश के लोग पाँच रुपये के सिक्के का तस्करी क्या करते थे। गाइस, वे जो थे कि इस पाँच रुपये के सिक्के से ब्लेड बनाते थे। गाइस, मैं आपको बता दूं कि एक पाँच रुपये के सिक्के से वे दो रुपये के छः ब्लेड बनाते थे। सो गाइस, जब आरबीआई को यह पता चला कि कोलकाता से पाँच रुपये के सिक्के गायब हो रहे हैं तो उन्होंने इन पर पड़ताल की। उसके बाद इन तस्करी करने वालों को पकड़ लिया और उसके बाद ही इस तस्करी को बंद कर दिया गया। गाइस, जहां पहले पाँच रुपये के सिक्के को फेरेटिक स्टेनलेस स्टील से बनाया जाता था, उसके बाद से इस पाँच रुपये के सिक्के को कॉपर निकेल का बनाया जाने लगा। गाइस, यह वीडियो आपको कैसा लगा हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों, अक्सर हम लोग देखते हैं कि जब भी कोई भी फिल्म स्टार्ट होता है तो स्टार्ट होने से पहले कुछ स्क्रीन आता है। सो गाइस, उसमें लिखा होता है अ व या तो फिर अ या तो फिर एस। गाइस, जो ये एस होता है वो बहुत ही कम लोगों को मालूम होता है, बट गाइस मैं आप लोगों को इसके बारे में भी इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, आप जो सबसे पहला वाला पोस्टर आप मेरे मोबाइल स्क्रीन पर देख रहे हैं, सो गाइस उसके बारे में मैं बताता हूं आपको। गाइस, आप जो देख रहे हैं पोस्टर उसमें लिखा होगा अ। गाइस, क्या आपको पता है कि इसका मतलब क्या होता है? तो गाइस देखिए, इसका मतलब होता है कि इस फिल्म को कोई भी देख सकता है। गाइस, जो आप सेकंड पोस्टर देख रहे हैं उसमें आप अ और व दिख रहे होंगे। सो गाइस, इसका मतलब है कि ये जो फिल्म है वो 12 साल के जो कम बच्चे हैं वो अपने माता-पिता के ऑर्डर आदेश के बाद ही इस फिल्म को देख सकते हैं। और गाइस, जो आप तीसरा पोस्टर देख रहे हैं उसमें एस आप देख रहे होंगे कि लिखा हुआ है। सो गाइस, इसका मतलब है कि इस फिल्म को कोई विशेष व्यक्ति ही देख सकता है, जैसे को-, कोई डॉक्टर या तो फिर साइंटिस्ट। सो गाइस, मैं आशा करता हूं कि आप लोगों को इन तीनों के बारे में समझ आ गया हो कि आखिर इसका मतलब क्या होता है। तो गाइस, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट जरूर कीजिएगा।